Good morning to all of you, this is Nayanshri and आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं फिफ्थ ऑफ अगस्त का current affairs. सो आज का आपसे पहला क्वेश्चन है कि अगस्त 2022 में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। आपको यहाँ पर बताना है कि केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। ओके, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त आपसे। सो, याद रखिएगा कि सुरेश एन पटेल, कौन? सुरेश एन पटेल को जो है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में चुना गया है। So here first option is your correct option. अब यहाँ पर नियुक्तियों की बात आई है तो नियुक्तियों में कुछ नियुक्तियाँ देख लेते हैं जो अभी फ़िलहाल में आप लोगों ने करंट में पढ़ी हैं और मैंने आपको बताई होंगी, ठीक है। सो सबसे पहला आप लोगों को देखना है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई। क्या होता है NSE? National stock exchange NSE. NSE के हाल ही में जो एमडी और सीईओ नियुक्त किए गए हैं और सीईओ कौन बनाए गए हैं, सो याद रखिएगा आशीष कुमार चौहान जी। ओके, आशीष कुमार चौहान जी, आशीष कुमार चौहान। ओके, पहला आप लोगों को इनको याद रखना है। दूसरा आप लोगों को याद रखना है वर्ल्ड बैंक जो है, जिन्हें आप विश्व बैंक कहते हैं, वर्ल्ड बैंक ने आपके एक भारतीय नागरिक हैं जिनका नाम है इंदरमित गिल। कौन? इंदरमित गिल। इनको अपना मुख्य अर्थशास्त्री और विकास अर्थशास्त्र का वरिष्ठ उपाध्यक्ष नियुक्त किया है। सो यहाँ पर याद रखिएगा विश्व बैंक का मुख्य अर्थशास्त्री और विकास अर्थशास्त्र, विकास अर्थशास्त्र का वरिष्ठ, वरिष्ठ उपाध्यक्ष। तो इनको भी आप लोगों को याद रखना है, ये आपके भारतीय मूल के हैं। इनका नाम है इंदरमित गिल। क्या नाम है? इंदरमित गिल, इंदरमित गिल। ओके, यहाँ पर आप लोगों को एक नाम दिख रहा होगा जी अशोक कुमार सर जी का, तो इनको आप लोगों को याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं हटा देती हूँ अभी। ये जो जी अशोक कुमार जी हैं, इनके आगे आप लोगों को लिख लेना है कि ये जो है अभी अभी अपॉइंट हुए हैं आपके as a India's first national maritime security coordinator. Okay, मैंने आपको बताया हुआ है बट फिर भी आप लोग याद रखिएगा, इंडियाज़ ये फर्स्ट हैं इसीलिए आपको याद रखना है, India's first national maritime Security, maritime security coordinator. Okay, तो ये आप लोगों को याद रखना है। जी Ashok Kumar ji very very important, एक महत्वपूर्ण नियुक्ति है ये आपकी। ओके, मूव करते हैं आगे। आगे आपसे क्वेश्चन है कि अगस्त 2022 में पुरुषों के 109 किलोग्राम भारोत्तोलन में राष्ट्रमंडल खेलों में कांस्य पदक किसने जीता है? तो ये तो अभी कॉमनवेल्थ गेम जो है बहुत ज़्यादा चर्चाओं में है। ये कहाँ पर आयोजित हो रहे हैं? तो ये बर्मिंघम में आयोजित हो रहे हैं, मैंने आपको बताया था अभी। तो आप लोगों को यहाँ पर याद रखना है। ये जो लवप्रीत सिंह है, इनको जो है पुरुषों के 109 किलोग्राम भारोत्तोलन में राष्ट्रमंडल खेलों में क्लीन एंड जर्क राउंड में, किसमें? क्लीन एंड जर्क राउंड में राष्ट्रीय रिकॉर्ड इन्होंने स्थापित करते हुए इनको कांस्य पदक मिला है। ओके, मूव करते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि अगस्त 2022 में एक मजबूत अनुसंधान और विकास पारितंत्र बनाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई है? सो यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा, राज्य विश्वविद्यालय अनुसंधान उत्कृष्टता योजना। So here first option is your correct option, राज्य विश्वविद्यालय अनुसंधान उत्कृष्टता योजना जो है शुरू की गई है। किस लिए? एक मजबूत अनुसंधान और विकास पारितंत्र बनाने के लिए। उद्देश्य पता होना चाहिए आपको, क्या उद्देश्य है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उद्देश्य आप लोगों को याद रखना है कि एक मजबूत अनुसंधान और विकास पारितंत्र को एस्टेब्लिश करने के लिए। ये जो आपकी योजना है, ये विश्वविद्यालय प्रणाली जो है, इसको अनुसंधान की मुख्य धारा में लाने के लिए मदद करेगी। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आपसे है कि किस भारतीय कंपनी ने अगस्त 2022 में पहली बार फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची में प्रवेश किया है। Very very important question, important mark करिएगा। और यहाँ पर बताना है कि फर्स्ट टाइम ऐसा किया है इन्होंने, किसने फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची में प्रवेश किया है। सो, आप लोग याद रखिएगा, जीवन बीमा जो निगम है, इन्होंने पहली बार फॉर्च्यून जो है आपकी फॉर्च्यून ग्लोबल 500 की सूची में प्रवेश किया है। इस तरीके से नहीं लिखा जाता है फॉर्च्यून, याद रखिएगा। ओके, इस तरीके से आपको लिखना है। और इसी बीच में आपकी जो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ हैं, ये जो रिलायंस हैं, इन्होंने बाज, भारत में बाजार पूंजीकरण के मामले में सबसे बड़ी कंपनी है और ये 51वें स्थान पर इन्होंने छलांग लगाई है। ओके, लेकिन सबसे ऊपर आपका एल आई सी रही। आप लोगों को एक चीज़ और याद रखनी है कि कुल 9 भारतीय कंपनियों ने इस सूची में प्रवेश किया था, जिनमें से 5 जो हैं आपके राज्य के स्वामित्व वाली और 4 निजी क्षेत्रों की कंपनियां हैं। सो याद रखिएगा कि कुल 9 भारतीय कंपनियां ने सूची में प्रवेश किया। ठीक है, इस सूची में जो 500 की सूची है, इसमें कितनी कंपनियों ने प्रवेश किया, पूछा जाता है आपसे कितनी कंपनियों ने, भारतीय कंपनियों ने प्रवेश किया, तो 9 भारतीय कंपनियों ने प्रवेश किया, जिसमें आप लोगों को याद रखना है, जिसमें से आपकी जो पाँच हैं वो पाँच राज्य के स्वामित्व वाली, मतलब जिन पर राज्य को स्वामित्व है वो ऐसी पाँच हैं, ठीक है। और पाँच कैसी हैं? निजी, यानी कि जो प्राइवेट होती हैं। तो आप लोगों को याद रखना है चार, सॉरी चार आपकी निजी हैं, यानी कि प्राइवेट हैं, निजी क्षेत्र की कंपनियां थीं। ओके, इतना याद रखिएगा आप लोग। अब हम बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं जीवन बीमा निगम की। तो जीवन बीमा निगम के बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं, लिखिएगा जीवन बीमा निगम। जो ये भारतीय जीवन बीमा निगम है बेसिकली आपके इंडियन गवर्नमेंट की है, ठीक है। तो इस पर स्वामित्व किसका है, ऑटोनॉमी किसको प्राप्त है, इंडियन गवर्नमेंट को प्राप्त है। आपको याद रखना है इनकी स्थापना कब हुई थी। सो स्थापना आपकी आती है कि इनकी स्थापना की गई थी 1956 में इनकी स्थापना की गई थी। इनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो इनका हेडक्वार्टर मुंबई में है, एम यानी कि मुंबई। संस्थापक कौन है, तो संस्थापक आपकी इंडियन गवर्नमेंट ही है, संस्थापक याद रखिएगा भारत सरकार, ठीक है, भारत सरकार। और एक लास्ट चीज़ आपको याद रखना है कि अध्यक्ष कौन है। सो अध्यक्ष में आप लोगों को लिख लेना है कि इनके अध्यक्ष हैं एम आर कुमार। कौन? एम आर कुमार, ठीक है। एम आर कुमार जी जो हैं इनके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। आई थिंक इतना इनफ है आपके लिए। मूव करते हैं आगे। आगे जाने से पहले इट्स अ रिक्वेस्ट कि आप लोग इस चीज़ को याद रखिएगा कि नौ कंपनियों ने जो है इस सूची में प्रवेश किया था एंड पांच जो है आपकी राज्य के स्वामित्व वाली थी, चार आपकी निजी थी। एंड ये तो देखो याद रहेगा ही आपकी जीवन बीमा निगम जो है आपकी इस सूची में इन्होंने पहली बार आपका प्रवेश किया है। मूव करते हैं आगे। आगे आपसे है कि अगस्त 2022 में किसने ऑयल इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में पदभार संभाला है, यानी कि जो एमडी और सीईओ बने हैं उनका नाम आपको बताना है। ओके, सो यहाँ पर आपको याद रखना है आपके रंजीत रथ जी जो हैं ये आपके ऑयल इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में इनको जो है हाल ही में इन्होंने पदभार संभाला है। सो याद रखिएगा रंजीत रथ जी को जहाँ पर आपने न्यू अपॉइंटमेंट्स लिखे थे वहीं पर आपको ऐड करते जाना है। एक चीज़ मैं आपको बताई हुई हूँ कि आप कभी भी कुछ भी लिखें तो थोड़ा-थोड़ा स्पेस करके लिखा करिए, चाहे उस पेज पर थोड़ा स्पेस रखिए, चाहे आप कहीं पर स्पेस रखिए, ताकि आप नया कुछ मिलता है तो उसको ऐड कर पाएँ, ठीक है। ये किसकी जगह लेने वाले हैं, तो ये सुशील चंद्र मिश्रा जी की जगह लेने वाले हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि ये किसकी जगह लेंगे, तो इन्होंने जगह जो ली है वो ली है सुशील चंद्र मिश्रा, ठीक। हम बात करते हैं अलका मित्तल मैम की। तो अलका मित्तल मैम के बारे में आपको मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, बट ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ पर आपको अलका मित्तल मैम के बारे में भी याद रखना है कि ये जो है आपकी कौन है। तो ये ओ एन जी सी की पहली महिला अध्यक्ष हैं। क्या है? ओ एन जी सी की पहली महिला अध्यक्ष। तो ये फर्स्ट वीमन है जो आपकी इस पद पर पहुँची हैं। सो ये आप लोगों को याद रखना है, पहली महिला अध्यक्ष।
ओके, मनोज कुमार जी कौन है? तो मनोज कुमार सर के बारे में आपको याद रखना है, ये खादी और ग्रामोद्योग आयोग के अध्यक्ष हैं। तो अभी तो इनको आप काफ़ी ज़्यादा बार रिवीजन कर चुके हैं, मैं दो तीन दिन से लगातार इनको याद करवाने की कोशिश कर रही हूँ आपको यहाँ पर देके। तो खादी एवं खादी एवं ग्रामोद्योग ग्रामोद्योग आयोग के नए अध्यक्ष हैं ये, ठीक है। अभी ये न्यू अपॉइंटमेंट्स जब मैंने आपको पढ़ाए थे तो वहाँ पर पढ़ाया, अगर आपने वहाँ से नहीं पढ़ा है एक बार देख लीजिएगा। ओके, सो इतनी चीज़ें याद रखिएगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि देश में डिलीवरी सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए किस कंपनी ने भारतीय रेलवे के साथ साझेदारी की है? सो, ये भी आपका एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। देश में आपकी जो डिलीवरी सेवाएं हैं, डिलीवरी सर्विस है, इनको बढ़ावा देने के लिए जो आपकी अमेज़ॉन इंडिया है, इन्होंने किसके साथ, इंडियन रेलवे के साथ साझेदारी की है। आपको ये याद रखना है कि साझेदारी देखिए दो लोगों के बीच में होती है, एटलीस्ट आपकी दो चीज़ें होनी चाहिए, दो लोग होने चाहिए या फिर दो कंपनियां होनी चाहिए। तो यहाँ इंडियन आपका रेलवे है एंड दूसरा क्या है, अमेज़ॉन इंडिया है, ठीक है। तो इन्होंने साझेदारी किसके लिए की है, उद्देश्य क्या है, देश में डिलीवरी सेवाओं को बढ़ावा देना जो है इनका उद्देश्य है। प्लीज़ जो चीज़ें मैं आपको बोलती जाऊँ उस तरीके से आपको पढ़ाई करना है, ओके। इससे होगा क्या कि आपका जो डिलीवरी है वो आपका एक से दो दिन में आपकी डिलीवरी जो है वो सुनिश्चित हो जाएगी। बेसिकली उनका उद्देश्य इतना ही है, ओके। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि राष्ट्रीय उद्यमिता और लघु व्यवसाय विकास संस्थान और डैश ने युवाओं में उद्यमशीलता कौशल विकसित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। आपको ये बताना है कि एक तो देखिए राष्ट्रीय उद्यमिता और लघु व्यवसाय विकास संस्थान है और एक और कौन है जिन्होंने युवाओं में उद्यमशीलता कौशल विकसित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। सो, यहाँ पर आपको याद रखना है कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड जो है और आपके राष्ट्रीय उद्यमिता लघु व्यवसाय विकास संस्थान, इन्होंने बेसिकली एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। उद्देश्य क्या है, युवाओं में उद्यमशीलता कौशल को बढ़ाना, ओके। अगर हम बात करें हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड की तो इनके जो सीईओ हैं वो कौन है, तो इनके सीईओ हैं संजीव मेहता जी हैं। कौन? संजीव मेहता जी हैं। एंड इनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो इनका हेडक्वार्टर आपके मुंबई में है, ठीक। इतना ही याद रखिएगा, बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है इनके बारे में इतना। आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि अगस्त 2022 में दूरसंचार ऑपरेटर वोडाफोन आइडिया लिमिटेड के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। सो यहाँ पर आपको एक न्यू अपॉइंटमेंट देखने को मिल रहा है, तो आप न्यू अपॉइंटमेंट जहाँ पढ़े थे वहाँ पर लिख लीजिएगा कि आपके दूरसंचार ऑपरेटर एक वोडाफोन आइडिया लिमिटेड जो हैं, वोडाफोन आइडिया लिमिटेड, इनके एमडी और सीईओ के रूप में जो रविंदर आपके जो हैं, रविंदर टक्कर जी, ये जो हैं आपके नियुक्त किए गए हैं एज अ एमडी और सीईओ के। मैंने आपको बताया था कि दिल्ली का अगला पुलिस आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है, संजय अरोरा जी को मैं आपको बता चुकी हूँ। बांग्लादेश में भारत का अगला उच्चायुक्त कौन है, तो प्रणय कुमार वर्मा जी हैं, ओके। एंड रुचिरा कंबोज मैम के बारे में बताया था कि वरिष्ठ राजनयिक जो आपकी रुचिरा कंबोज हैं, इन्हें संयुक्त राष्ट्र में भारत की अगली राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है। Again very very important. Doctor Manoj Soni कौन है? तो डॉक्टर मनोज सोनी जो हैं यूपीएससी के, किसके? यूपीएससी के नए अध्यक्ष हैं डॉक्टर मनोज सोनी सर, ठीक है। बताया है मैंने, बस आप रिवीजन करिए, लिखिएगा मत प्लीज़, हाँ कोई मतलब नहीं है। एंड विनय कुमार, ये आपूर्ति नहीं है, ये विनय कुमार सक्सेना सर हैं। एंड यहाँ पर आपको विनय कुमार सक्सेना जी के बारे में याद रखना है, ये दिल्ली के आपके उपराज्यपाल बने हैं, ठीक है। सो दिल्ली के न्यू उपराज्यपाल, दिल्ली के नए उपराज्यपाल ये बनाए गए हैं, उपराज्यपाल, ओके। एंड राजीव कुमार सर कौन है? तो राजीव कुमार सर को आपके ट्वेंटी फिफ्थ पे मुख्य चुनाव आयुक्त बनाए गए हैं। ये आप नंबर याद रखिएगा, देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण है, तो पच्चीसवें ये हैं, ठीक है। कौन है? मुख्य चुनाव आयुक्त, चुनाव आयुक्त, ओके। इतना आपको अपॉइंटमेंट याद रखना है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने अगस्त 2022 में पेट्रोलियम सामानों की आप, आपातकालीन आपूर्ति के लिए डैश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। यहाँ पर, यहाँ पर किसकी बात की जा रही है? आईओसीएल की बात की जा रही है, ठीक है। Indian Oil Corporation Limited, Indian Oil Corporation Limited, इन्होंने पेट्रोलियम सामानों को, किसको? पेट्रोलियम सामानों, सामानों की आपातकालीन आपूर्ति के लिए, जो इमरजेंसी में जब आपूर्ति चाहिए पड़ती है तो उसके लिए किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? सो आपको याद रखना है सेकंड ऑप्शन, बांग्लादेश के साथ इन्होंने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए, इंपॉर्टेंट है। आईओसीएल को याद रखना है, आईओसीएल आपके इंडिया की है, सो आपको यहाँ पर याद रखना है, ओके। और इन्होंने पेट्रोलियम की आपातकालीन आपूर्ति के लिए बांग्लादेश के साथ समझौता किया है। बांग्लादेश में बेसिकली इन्होंने किसके साथ? बांग्लादेश में सड़क और राजमार्ग विभाग के साथ, किसके साथ? सड़क और राजमार्ग विभाग के साथ। तो लिख लीजिएगा आईओसीएल ने बांग्लादेश सड़क एवं राजमार्ग, सड़क एवं राजमार्ग विभाग के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, ठीक है। हम बात करते हैं बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश के बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। बांग्लादेश जो है आपका भारत के पूरब में है, ठीक है। ये आपका दक्षिण एशियाई एक देश है, याद रखिएगा। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? तो बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका। क्या है? ढाका। और यहाँ की करेंसी क्या है? तो बांग्लादेशी टका। अध्यक्ष कौन है? मोहम्मद अब्दुल हमीद। तो याद रखिएगा आप लोग, अध्यक्ष का इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप पीएम याद रख लीजिएगा। तो पीएम तो बहुत चर्चा में रहती हैं, शेख हसीना मैम जो है यहाँ की पीएम है, ओके।
ठीक, सो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे है कि खिलाड़ियों और सहायक कर्मियों की नहीं, यहाँ पर की नहीं होगा, यहाँ पर को होगा, ठीक है। एंड खिलाड़ियों और सहायक कर्मियों को डोपिंग में शामिल होने से रोकने के लिए आपकी संसद जो है, आपकी संसद के द्वारा एक विधेयक पारित किया गया है। तो आपको बताना है कि इनके द्वारा कौन सा विधेयक पारित किया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। विधेयक किस लिए है? खिलाड़ी और उनके सहायक कर्मी, ये जो डोपिंग वाले काम होते हैं आजकल, ये जो इलीगल चीज़ें हैं, तो उनको रोकने के लिए आपके इंडियन पार्लियामेंट जो है इन्होंने एक विधेयक पारित किया है। तो विधेयक आपको बताना है। सो आपका विधेयक है राष्ट्रीय डोपिंग रोधी विधेयक 2021, ओके, 2021। सो राष्ट्रीय डोपिंग रोधी विधेयक 2021, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। आपको एक चीज़ याद रखना है कि अगर डोपिंग रोधी नियम लागू करना है तो कौन करता है? राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एक एजेंसी है, वो करती है, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ कि डोपिंग रोधी, डोपिंग, डोपिंग रोधी नियम, राष्ट्रीय डोपिंग रोधी, राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी। इंग्लिश में हम इसको क्या कहते हैं? इंग्लिश में हम इसको कहते हैं एन ए डी ए। तो इसका फुल फॉर्म में लिख लीजिए एक बार एन ए डी ए का, अगर इंग्लिश में आए तो आपको पता होना चाहिए, ओके। इंग्लिश में इसको कहते हैं national anti doping agency. So the national anti doping, anti doping agency, okay, agency, ठीक, याद रखिएगा। तो इनके द्वारा जो है डोपिंग रोधी नियम जो है लागू किए जाते हैं, के द्वारा लागू किए जाते हैं, ठीक है, लागू किए जाते हैं। बस आपको इतनी चीज़ें याद रखना है। सो ये रहा आज का आपका current affairs. अब हम कुछ पिछला रिवीजन करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक की, एन डी वी जिसे आप कहते हैं, N D V, new development bank. New development bank के बारे में आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है। न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में आपको सबसे पहला तो याद ये रखना है कि इनकी स्थापना कब हुई थी। तो इनकी स्थापना 2014 में की गई थी, ठीक है, कब? 2014 में की गई थी। कब की गई थी? ब्राज़ील में एक ब्रिक्स सम्मेलन हुआ था। कहाँ पर? ब्राज़ील में ब्रिक्स सम्मेलन के दौरान, ब्रिक्स सम्मेलन के दौरान।
ठीक है, ये जो आपके एनडीबी हैं इनको ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं। यही मैं आपको बताना चाह रही थी कि इनको ब्रिक्स बैंक कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्रिक्स बैंक कहते हैं, क्योंकि इनकी स्थापना ब्रिक्स सम्मेलन के दौरान हुई थी और आपके एनडीबी के लिए हस्ताक्षर आपके इसी सम्मेलन में हुए थे 2014 में। ओके, अब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कुछ फर्स्ट से रिलेटेड चीज़ें, जैसे भारत का पहला समुद्री शैवाल पार्क कहाँ पर है? तो भारत का पहला, ये करंट की ही चीज़ें हैं, ओके, भारत का पहला समुद्री, समुद्री, ठीक है, समुद्री शैवाल पार्क, तो भारत का पहला समुद्री शैवाल पार्क आपके चेन्नई में है। कहाँ पर? चेन्नई में है। चेन्नई कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। सो टी एन लिख लीजिएगा, तमिलनाडु। ओके, दूसरा हम जानने वाले हैं भारत का पहला कोयला से मेथेनॉल बनाने वाला पायलट प्रोजेक्ट जो प्लांट है ये आपका कहाँ पर है? ये आपका स्थापित किया गया तेलंगाना हैदराबाद में। कहाँ पर? तेलंगाना हैदराबाद में। सो लिखिएगा यहाँ पर भारत का पहला, भारत का पहला कोयला से मेथेनॉल, मेथेनॉल, मेथेनॉल का फॉर्मूला क्या होता है? C H three methanol, C H three O H, okay, C H three O H बनाने वाला पायलट प्रोजेक्ट प्लांट ये कहाँ पर आपका स्थापित किया गया है? तेलंगाना में। कहाँ? तेलंगाना, ठीक, तेलंगाना में कहाँ पर? हैदराबाद में। ओके, हैदराबाद में। नेक्स्ट हम जानने वाले हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूबर्न मिशन प्रदर्शन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको ये पिछला रिवीजन करवा रही हूँ। ओके, सो आप लोगों को यहाँ पर हेडिंग करना है श्यामा प्रसाद मुखर्जी, श्यामा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूवर्न मिशन, रूवर्न मिशन। ठीक, इसमें आप लोगों को ये देखना है, ये आपका रूवर्न मिशन में कि आपका शीर्ष प्राप्तकर्ता कौन है। तो यहाँ पर मैं पहले तो पेन का कलर चेंज कर लेती हूँ, फिर यहाँ पर आपको देखना है शीर्ष प्राप्तकर्ता कौन है। या इसमें जो शीर्ष पर आया है वो आपका आया है तेलंगाना। ठीक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो आपका इसमें तेलंगाना आपको लिख लेना है। ठीक है, तेलंगाना। अगर हम बात करें कि अंतिम स्थान पर कौन है, सो अंतिम भी आप लोगों को याद रखना है, अंतिम पर है आपका पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल है। बात करें हम आपके प्यारे यूपी की, तो यूपी जो है आपके सातवें स्थान पर है, तो सातवां स्थान आ रहा है आपके प्यारे यूपी का। ओके, इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर याद रखना है भारत की पहली वन्यजीव डीएनए परीक्षण प्रयोगशाला, भारत की पहली पहली वन्य जीव वन्य जीव डीएनए, वन्य जीव डीएनए परीक्षण प्रयोगशाला, वन्यजीव परीक्षण प्रयोगशाला, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये कहाँ पर है? सो ये आपके नागपुर में है। नागपुर कहाँ पर है? तो आप कहेंगे कि मैम महाराष्ट्र में है, एम एच। ओके, नेक्स्ट आपका है राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव। तो ये कहाँ पर आपका सेलिब्रेट किया गया है और किस जनजाति के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है ये जानते हैं। राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव, राष्ट्रीय जनजाति महोत्सव आपका जो है छत्तीसगढ़ के रायपुर में सेलिब्रेट किया गया गारो जनजाति द्वारा। किसके द्वारा? गारो जनजाति द्वारा। आपको ये याद रखना है कि किस ट्राइबल कम्युनिटी द्वारा आपका ये मनाया गया है महोत्सव, याद रखना है, ठीक है। छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ के रायपुर में। ओके, अब हम कुछ महोत्सव देख लेते हैं। ऐसे तो आप लोग पढ़ चुके हैं, बट मैं चाहती हूँ कि एक बार रिवीजन आपका होना चाहिए, क्योंकि रिवीजन मस्ट है आपके लिए। एग्ज़ाम आपका ज़्यादा दूर नहीं है। सबसे पहला तो हम जम्मू कश्मीर के देखेंगे। सो मैं सबसे पहले आपको आज जम्मू कश्मीर के ही रिवीजन कराने वाली हूँ। जम्मू कश्मीर में आप लोगों को अहरबल महोत्सव याद रखना है। क्या? अहरबल महोत्सव। दूसरा आप लोगों को याद रखना है पुष्कर महोत्सव। कौन सा? पुष्कर महोत्सव। अहरबल महोत्सव, पुष्कर महोत्सव। तीसरा आपको याद रखना है कंचोथ महोत्सव। कौन सा? कंचोथ महोत्सव, ठीक है। फिर आपको याद रखना है ललाव उत्सव। कौन सा? ललाव उत्सव। नेक्स्ट आपको याद रखना है दूध पथरी उत्सव। कौन सा? दूध पथरी उत्सव, ठीक है। और कोई और रह गया है क्या? अभी आई थिंक इनफ है। ये आपके जम्मू कश्मीर के अहरबल, पुष्कर, कंचोत, ललाव, दूध पथरी। इसमें पुष्कर याद रखिएगा, इसमें बड़ा कन्फ्यूज़न होता है बहुत सारे लोगों को। अब हम बात करने करते हैं अरुणाचल प्रदेश, एपी यानी कि अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश में आपको याद रखना है बोरग्या महोत्सव। कौन सा? बोरग्या। लिखिएगा मत, आप लोग पढ़ चुके हैं, बस बैठ के रिविज़न करिए, ठीक है। बोरग्या महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में है। अगर हम बात करें झारखंड की, तो झारखंड में आपका जो है कौन सा महोत्सव सेलिब्रेट किया जाता है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है सरहुल। कौन सा? सरहुल, सरहुल महोत्सव, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एंड बात करते हैं लद्दाख की, तो लद्दाख में आप लोगों को याद रखना है, लद्दाख में आपका सेलिब्रेट किया जाता है लोसार। क्या? लोसार फेस्टिवल आपका सेलिब्रेट किया जाता है लद्दाख के अंदर। और एक और आपको याद रखना है स्पुतनिक गस्टर फेस्टिवल। कौन सा? स्पुतनिक गस्टर फेस्टिवल, मैं यहाँ लिख देती हूँ स्पुतनिक, ठीक है, स्पुतनिक गस्टर, गस्टर फेस्टिवल, गस्टर लिखा है, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, गस्टर फेस्टिवल, फेस्टिवल। तो आप लोगों को इतना याद रखना है। दो चार और मैं आपको ये रिवीजन करवा देती हूँ। एंड एक और आपको याद रखना है राजस्थान का आरजे यानी कि राजस्थान, जिसमें आपका सेलिब्रेट किया जाता है मरु महोत्सव। क्या? मरु महोत्सव याद रखिएगा। बात करते हैं तेलंगाना की। सो तेलंगाना में आपका क्या सेलिब्रेट किया जाता है? तेलंगाना का महोत्सव है आपका बथुकम्बा त्यौहार, क्या? बथुकम्बा त्यौहार, बथुकम्बा त्यौहार, ओके, बथुकम्बा त्यौहार, ठीक। आगे आप लोगों को याद रखना है अरुणाचल प्रदेश में एक और आपको याद रखना है ड्री, कौन सा? बोरग्या और ड्री आपको याद रखना है, ठीक है। ओडिशा, बात करते हैं ओडिशा की, तो ओडिशा में आपका क्या सेलिब्रेट होता है? यहाँ पर आपका सेलिब्रेट होता है नव कालेवारा उत्सव। नव, इस तरीके से लिखिएगा, नव काले वारा उत्सव, ठीक है, नव काले बारह, ठीक है, बारह नहीं बारह, ओके। एंड uh, इसके बाद टी एन यानी कि तमिलनाडु, सो तमिलनाडु में आपको याद रखना है जलीकट्टू। जलीकट्टू पूछा जाता है आपसे, सो जलीकट्टू आपका कहाँ पर होता है? ये आपका बेसिकली होता है तमिलनाडु में। पोंगल जो त्यौहार है, पोंगल का ही हिस्सा होता है आपका जलीकट्टू। एंड एक याद रखिएगा आप लोग आंध्र प्रदेश का, तो आंध्र प्रदेश में आप लोगों को वैसे तो ऊपर वहाँ लिख चुकी हूँ ड्री बुरग्या, वहाँ पर इतना स्पेस नहीं है, सो आंध्र प्रदेश में आपको याद रखना है उगादी, क्या? Ugadi, Ugadi very very important. And Gudi Padwa आपका कहाँ पर सेलिब्रेट होता है? सो गुड़ी पड़वा आप लोगों को याद रखना है, गुड़ी पड़वा सेलिब्रेट किया जाता है एंड महाराष्ट्र में, ठीक है, गुड़ी पड़वा, पड़वा, ठीक है, तो ये आपका महाराष्ट्र, एम एच यानी कि महाराष्ट्र, ठीक। एक बार इसको अच्छे से रिवीजन कर लेते हैं। जम्मू कश्मीर में क्या सेलिब्रेट किया जाता है? तो आपका आंसर क्या होगा? अहरबल महोत्सव, पुष्कर महोत्सव, क्या पुष्कर, ठीक है, एंड कंचोत उत्सव, लला उत्सव, दूध पत्री उत्सव, ठीक। फिर हम बात करते हैं आपकी अरुणाचल प्रदेश की, तो बोरग्या, ड्री। एंड अब हम बात करते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान में आपका मरु महोत्सव सेलिब्रेट किया जाता है। ओडिशा में नवकालेवारा, महाराष्ट्र में गुड़ी पड़वा, झारखंड में सरहुल महोत्सव, तेलंगाना में बथुकम्बा त्यौहार। एंड एक और याद रखिएगा तेलंगाना में एंड मुझे याद आ रहा है मेदराम जात्रा, मेदराम जात्रा। एंड तमिलनाडु में जलीकट्टू, लद्दाख में Losar festival, Gustor Sputnik festival, Andhra Pradesh में आपको याद रखना है उगादी फेस्टिवल, क्या? Ugadi festival. Apart from this मैं एक चीज़ और बोलना चाहती हूँ, ये जो उगादी और आपको गुड़ी पड़वा दिख रहा है इसके बारे में थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है। ये उगादी आपका है कब सेलिब्रेट किया जाता है? नव वर्ष के प्रारंभ में। अगर हम देखें, देखा जाए तो हिंदू नव वर्ष हमारा चैत्र माह में प्रारंभ होता है, चैत्र माह में। सो चैत्र माह की जब शुरुआत होती है तब हम नव वर्ष मनाते हैं, ठीक है, तो वो नव वर्ष हम सेलिब्रेट करते हैं, उगादी महोत्सव तभी मनाया जाता है। और गुड़ी पड़वा भी हमारा नव वर्ष के प्रारंभ पर ही सेलिब्रेट किया जाता है, ओके। एक आपका रह जाता है, मैं उसको बताना चाहती हूँ आप लोगों को, सो यहाँ पर आप लिख लीजिएगा, इसी के नीचे मैं आपको बता देती हूँ। पारसी समुदाय द्वारा एक आपका महोत्सव सेलिब्रेट किया जाता है, बहुत मोटा पेन हो गया, पारसी कौन सा याद रखिएगा, नवरोज, कौन सा? नवरोज, नवरोज, नवरोज कहा जाए, जमशेदी कहा जाए, पपैती कहा जाए या नौरोज कहा जाए, एक ही है, सो कंफ्यूज मत होइएगा प्लीज़, रिक्वेस्ट है आप लोगों से। आई थिंक इनफ है आज के लिए आपके लिए Current affairs. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है प्लीज़ एक लाइक कर दिया करिए और एक कमेंट कर दिया करिए, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर हो कर सकें आप वीडियो को तो उतना शेयर कर दिया करिए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट डे के Current affairs के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।